Hi, I am Sushmita Banerjee. क्या आप बहुत घबरा जाते हो? थोड़ी सी ही बात पे डाउन हो जाते हो, दुखी हो जाते हो, लोग आपको आसानी से बुली करते हैं, खुद में बस कमियां गिनते रहते हो, तो इन सब प्रॉब्लम्स का एक ही सलूशन है, अपने confidence को बिल्ड करना। और दोस्तों, पिछली बार मैंने video बनाई थी कि कोई भी लड़की आपको लाइक करती है या नहीं, वो आप कैसे जान सकते हो। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हो। तो चलिए जल्दी से आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, LoveYourself. अगर आप खुद में बस कमियां गिनते रहते हो और फिर दुखी हो जाते हो तो फ्रेंड ये सोचो कि आप अकेले नहीं हो जिसमें कमियां हैं। चाहे मोदी जी हो, बॉब मार्ले या शाहरुख खान, कमियां तो सब में होती है। तो ये मत बोलो अरे यार मेरी शक्ल गंदी है, आवाज़ बेसुरा है, मैं कितना मोटा हूँ, खेल कूद में बिल्कुल अच्छा नहीं हूँ। अगर आप ही ऐसा सोचोगे, खुद को सीरियसली नहीं लोगे, तो बाकी लोग तो आपका मजाक उड़ाएंगे ही। तो अपनी कमियां ना गिनते हुए अपने खूबियां भी देखो। अब जैसे हो वैसे ही खुद को एक्सेप्ट करो, क्योंकि जो आपके पास है शायद वो भी किसी और के पास ना हो। Number two, improve your body language. हमारा जो एक्सटर्नल confidence होता है वो हमारे इंटरनल confidence को भी बढ़ा देता है। जैसे कि अगर आप सीधा होके सर ऊंचा करके चलो, कॉन्फिडेंटली बात करो, तो उससे धीरे-धीरे आप अंदर से भी confident हो जाओगे। Number three, find positive in negative. हर चीज़ को अगर नेगेटिवली ही देखोगे तो दुख तो होगा ही, इसलिए नेगेटिव में भी पॉजिटिव ढूंढो। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, अगर आप बैटिंग कर रहे हो और अट्ठानवे में ही आउट हो जाओ, तो बगैर ये सोचने की अरे यार मैं सेंचुरी नहीं कर पाया, दो रन के लिए पीछे रह गया, आप ये सोचो यस मैंने हाफ सेंचुरी किया और अपने टीम के लिए एक अच्छा रन कंट्रीब्यूट किया और अगली बार मैं इससे भी अच्छा करूँगा। या फिर लॉकडाउन में घर पे ही पड़ा था, ये सोचने की जगह ये सोचो कि मैं तो घर पे टाइम देता ही नहीं हूँ, पर इस बार मैंने घर पे कितना कुछ किया, तो इससे आपकी confidence बढ़ जाएगी।
Number four, do the things you are good at. जब भी आपका confidence लो हो, आप ऐसा कुछ करो जिस काम में आप माहिर हो या जो करना आपको बहुत अच्छा लगता है, और फिर देखना मैजिक, आपका confidence ज़रूर हाई हो जाएगा। Number five, don't be over confident. Confident होना अच्छी बात है, पर ओवर कॉन्फिडेंट होना नहीं। जैसे कि अगर आप बहुत अच्छा बाइक चलाते हो, आपके फ्रेंड ने बोला चल यार 150 के स्पीड पे बाइक चला के दिखा अगर दम है तो, तब शायद आप ये बोल सकते हो कि ये भी कोई बात हुई, ये तो मैं यूँ कर लूँगा। फिर थोड़ी देर बाद आपका एक्सीडेंट हो जाता है। तो ये था आपका ओवर confidence. पर उसकी जगह अगर आप ये बोलो कि हाँ मुझे चलाना तो आता है, पर एक अच्छे सिटीज़न की तरह मुझे रूल्स फॉलो करना भी आता है, इसलिए मैं सत्तर के ज़्यादा स्पीड पे गाड़ी नहीं चलाऊंगा और तुझे भी यही करना चाहिए। तो ये था आपका confidence और रिस्पॉन्सिबिलिटी। ओवर confidence कई बार हमारे लिए घातक साबित होता है। तो दोस्तों, इन पांच पॉइंट्स को फॉलो करने से आपका confidence ज़रूर बढ़ेगा। खुद पे विश्वास रखो कि दुनिया देखती रह जाए। आत्मविश्वास हो तो ऐसा कि सफलता कदमों में गिर जाए। video अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। तब तक के लिए good bye and be confident.